अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ general English six sem important questions या जो गेस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तीन आपके टॉपिक्स हैं, Steve Jobs, Speaking in Tongues and the COVID nineteen pandemic. तो इसमें से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास बहुत कम टाइम है एंड आप ये चाहते हो कि लिमिटेड टाइम में आपकी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर हो जाए, तो तभी आप इस गेस पे रिलाई करोगे। वरना अगर आप ये चाहते हो कि आपका कोई भी मार्क ना छूटे, तो तब आपको क्या काम करना है कि आपको सबसे पहले समरी बहुत अच्छे से पढ़नी है। उसके बाद Textual Questions जो है वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। Textual Questions के बारे में मैंने पहले भी बताया, ये आपको प्रायोरिटी पे होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा चांसेस इन्हीं के रहते हैं कि Textual Questions पूछेंगे एंड जो Textual Questions है वो टू द पॉइंट आते हैं, ठीक है। तो Textual Questions को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे एंड उसके बाद जो एक्सरसाइज है, ठीक है, जो टेक्स्ट के पीछे एक्सरसाइज दी हुई होती है तो उससे भी वो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि पिछली बार, अ, हमने देखा जब फिफ्थ सेम का एग्जाम हुआ था तो उस टाइम पे जो एक्सरसाइज है तो उससे क्वेश्चंस बने थे, ठीक है। तो इस बार भी चांसेस है कि वो क्वेश्चंस, अ, वहाँ से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यस, जो Steve Jobs हैं वो आपकी बायोग्राफी है एंड जो दो आपके टॉपिक्स हैं Speaking in Tongues and the COVID nineteen pandemic, तो ये दोनों आपके एसेज हैं, ठीक है। तो इनसे related, uh, maybe very short answer type question पूछ सकते हैं कि जो बायोग्राफी है उसको डिफाइन करो या जो ऐसे हैं तो उसको डिफाइन करो, ठीक है। एंड उसके बाद जो वर्क एंड ऑथर्स, ठीक है, कि, uh, वर्क क्या है, ठीक है, जैसे Steve Jobs वो किसने लिखा है एंड डेट ऑफ पब्लिकेशन ये आपको पता होना चाहिए। अ, सेम जो Speaking in Tongues है वो किसने लिखा है, डेट ऑफ पब्लिकेशन क्या है, ठीक है। उसके बाद, अ, जो द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है तो वो किसने लिखा है एंड डेट ऑफ पब्लिकेशन, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। एंड उसके बाद exercise at the end of text, तो ये मैंने पहले ही बताया। तो, अ, अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा कवर करोगे, ठीक है। तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं Steve Jobs. तो Steve Jobs जो है तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे या उसमें क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये जो, अ, आप सामने स्क्रीन पे देख सकते हो ये आपके Textual Questions हैं, ठीक है। तो पांच आपके Textual Questions हैं। तो यहाँ पे आप, अ, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करोगे कि पिछली बार जो क्वेश्चंस पूछे गए थे ऑलरेडी एग्जाम में, तो इस बार कम चांसेस हैं कि वो दोबारा वो क्वेश्चंस पूछेंगे, ठीक है। तो पिछली बार आपके दो क्वेश्चंस पूछे गए थे already, question number one and question number four, तो ये आपके ऑलरेडी पूछे गए थे पिछले एग्जाम में, ठीक है। तो ये आप देख भी सकते हो, यहाँ पे पेपर है।
यहाँ पे आप देख सकते हो जो क्वेश्चन नंबर जो सेक्शन बी है uh, जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका एंड इसका बी पार्ट तो ये आप देख सकते हो। एंड uh, उसके साथ एक और क्वेश्चन क्वेश्चन सेक्शन सी से क्वेश्चन नंबर फोर तो ये डायरेक्टली Textual Questions थे तो ये पूछे गए थे, ठीक है। एंड एक और क्वेश्चन भी है कि वोज़निक का कंट्रीब्यूशन एप्पल के एवोल्यूशन में, ठीक है। ये एक इनडायरेक्ट क्वेश्चन है तो uh, ये भी आप यहाँ पे देख सकते हो जो क्वेश्चन नंबर फाइव है तो इसमें हमें बताया गया था कि जो Steve Jobs है उसका हमें एस्टिमेट देना है। एंड uh, उसके जो कलीग्स थे तो कोलीग्स के बारे में आ, सारे कोलीग्स के बारे में हमें उतना ज़्यादा नहीं दिया हुआ है बट जो स्टीव वॉजनेक है उसके बारे में हमें दिया है। तो इनडायरेक्टली ये वाला क्वेश्चन भी पूछा गया था बट आपके यहाँ पे फिर दो क्वेश्चंस बचते हैं, ठीक है, जो कि नहीं पूछे गए थे, question number two and question number three. तो ये जो क्वेश्चन नंबर टू है एंड जो थ्री है तो इसको आप इन दो क्वेश्चन को आप बहुत ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करोगे, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर फाइव को भी आप प्रिपेयर करोगे क्योंकि ये डायरेक्टली नहीं पूछा गया था। तो इन तीन क्वेश्चंस को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे। And again I am saying कि अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप पांचों क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। Speaking In Tongues, तो Speaking In Tongues के जो Textual Questions हैं तो छः इसमें Textual Questions uh, दिए हैं, ठीक है। तो उसमें से question number four and question number six जो है वो ऑलरेडी पूछा जा चुका है पिछले एग्जाम में, ठीक है। सॉरी, uh, यहाँ पे आप देख सकते हो जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, very short answer type questions का जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what is C D Smith's concept of an ideal voice, तो ये पूछा गया था। एंड एक और क्वेश्चन uh, जो section B question number three जो है उसका ए पार्ट जो है तो वो भी एक Textual Question है। तो यहाँ से आपके दो Textual Questions पूछे गए थे, question number four and question number six, ठीक है। एंड यहाँ पे फिर बचते हैं आपके चार questions, question number one, two, three and question number five, ठीक है। तो ये जो चार क्वेश्चंस हैं तो इनको आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे। एंड पर्सनली अगर मैं बोलूँ क्वेश्चन नंबर थ्री जो है एंड क्वेश्चन नंबर फाइव जो है तो मुझे ऐसा लगता है कि इन दोनों में से एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली होगा, ठीक है। तो ये भी आप इन चार क्वेश्चंस को भी आप अच्छे से कवर करोगे। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर पे अगेन एक नज़र डालते हो तो आप ये चीज़ देखोगे कि जो सेक्शन ए है उसका जो क्वेश्चन नंबर वन है उसका फर्स्ट पार्ट जो है वो Steve Jobs से पूछा गया था। अगेन जो सेकंड पार्ट है वो भी Steve Jobs से पूछा गया था। उसके बाद सेक्शन बी की बात करें उसमें जो क्वेश्चन नंबर टू है उसके दोनों पार्ट्स Steve Jobs से पूछे गए थे। अगेन जो सेक्शन सी है उसका जो क्वेश्चन नंबर फोर है तो वो भी Steve Jobs से ही पूछा गया था। तो Steve Jobs से ऑलरेडी चार पांच क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, तो इस बार ज़्यादा चांसेस हैं कि जो Speaking In Tongues हैं तो उससे चार पांच क्वेश्चंस बने। तो जो Speaking In Tongues हैं उसको आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे एंड जो Textual Questions हैं तो उन सभी Textual Questions को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे अगर आप चाहते हो कि आपका कोई भी मार्क्स ना छूटे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं।
The COVID-19 pandemic. जो कोविड नाइन्टीन पैंडमिक है तो इसके चार Textual Questions हैं, जिसमें से क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 4 जो हैं वो ऑलरेडी प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए थे, ठीक है। यहाँ पे आप पेपर में देख भी सकते हो, जो सेक्शन ए है इसका जो फोर्थ पार्ट है वो एक Textual Question है, एंड अगेन जो सेक्शन बी है उसका जो क्वेश्चन नंबर थर्ड का बी पार्ट है वो भी एक Textual Question है, ठीक है। तो ये जो दो क्वेश्चंस हैं ये ऑलरेडी पूछे गए थे, क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 4। अब बचते हैं आपके दो क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 2 एंड क्वेश्चन नंबर 3। तो इन दो क्वेश्चंस को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे क्योंकि ये प्रीवियसली नहीं पूछे गए थे, ठीक है। तो, अ, जो भी अब मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए तो अगर आप उनको कवर करोगे तो इंशाल्लाह आपके बेटर मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल, अ, वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to press the notification bell. Have a nice day, thank you.